तो फिर से आप सभी को एक नए वीडियो पर स्वागत करता हूं। मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं DIGITAL ZONE RAUSHAN। जैसा कि आप सभी को यहां पर जो 2022 से 25 सेशन के लिए हाल ही में रजिस्ट्रेशन कराया गया था, जो रजिस्ट्रेशन होने के बाद जो पंजीकरण होता है, रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपका एग्जामिनेशन फॉर्म भराता है और एग्जामिनेशन फॉर्म भराने के बाद आपका एडमिट कार्ड जारी होता है। एडमिट कार्ड जारी होने के बाद आपका एग्जामिनेशन होता है। तो उसके लिए यहाँ पर एग्जामिनेशन फॉर्म भराने के लिए तिथि आ चुका है कि कौन सा डेट में आपको कब तक इसका एग्जामिनेशन फॉर्म भराएगा, कितना पैसा लगेगा, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा और कब से इसका स्टार्ट होने वाला है, इन सभी का कंप्लीट प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, सभी फ्रेंड को शेयर जरूर कर दीजिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है जो नोटिफिकेशन जारी किया गया मगध यूनिवर्सिटी की तरफ से, लिखा हुआ है विषय में स्नातक प्रथम खंड परीक्षा सत्र 2022 से 25 सेशन के लिए परीक्षा प्रपत्र एवं शुल्क जमा करने के संबंध में। यहाँ पर लिखा गया सारा डिटेल यहाँ पर आप पूरा रीड कर सकते हैं। उपयुक्त विषय राजभवन सचिवालय एवं राज्य सरकार बिहार पटना द्वारा दिशा निर्देश का अनुपालनार्थ विश्वविद्यालय के विलंबित सत्र के अध्ययन करने की दिशा में विषयांकित शैक्षिक सत्र के प्रथम खंड की परीक्षा परीक्षा पत्र एवं शुल्क जमा करने के निम्नलिखित तिथि निर्धारित किया गया है। जो यहाँ पर आपको डेट दिखाया गया है, बिना विलंब शुल्क के साथ एक तारीख से स्टार्ट होगा, यानी कल से इसका स्टार्ट होगा, जो आपको आठ तारीख तक इसका एग्जामिनेशन फॉर्म ऑनलाइन भराएगा। ठीक है, विलंब शुल्क के साथ नौ तारीख से लेकर चौदह तारीख तक भराएगा। यानी कि ये देखिए ऑनलाइन, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको ऑनलाइन ही फॉर्म भराएगा। ठीक है, देखिए जिस कॉलेज का अपना खुद का पोर्टल है वो खुद का ऑनलाइन कराता है, जैसे एडमिशन ऑनलाइन लिया, एग्जामिनेशन फॉर्म या रजिस्ट्रेशन, इन सब अगर ऑनलाइन लिया है तो वो कॉलेज का ऑनलाइन ही फॉर्म भराएगा। तो जिस कॉलेज का ऑनलाइन फॉर्म भराएगा उस कॉलेज का मैं वीडियो बना दूंगा, जिसे अपलोड कर दूंगा वीडियो बनाकर, तो आप घर बैठे भी एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। एग्जामिनेशन फॉर्म घर बैठ भर के और अपना कॉलेज में जाकर वेरिफिकेशन करा सकते हैं। आपको एग्जामिनेशन फॉर्म कहीं कैफ़े भराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप घर बैठे भर सकते हैं वीडियो देखकर। ओके, अगर उस तरह का अगर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिएगा या आप अपना डॉक्यूमेंट हमें व्हाट्सएप पर शेयर कीजिएगा, मैं आपको वीडियो बना दूंगा सेपरेट माध्यम से, आपको कोई डॉक्यूमेंट लीक होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ओके, आपको सही तरीके से आप घर से बैठ सक घर बैठे आप कर सकते हैं काम को। तो यहाँ पर विलंब शुल्क के साथ आपको नौ तारीख से भराएगा और कल से इसका स्टार्ट होने वाला है, जो सभी कॉलेज के लिए अवेलेबल है जो ग्रेजुएशन कराती हैं। यहाँ पर आपको सारा डिटेल दिया गया, आप पूरा रीड कर लीजिएगा। तो मैं आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट के बारे में बता दूँ, डॉक्यूमेंट आपको क्या क्या लगेगा। डॉक्यूमेंट में आपको पार्ट वन में जो एडमिशन हुआ होगा एडमिशन रसीद लगेगा, रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म भराया होगा तो उसका रिसीविंग दीजिएगा। ओके, आधार कार्ड, दो फोटो लगेगा आपको यहाँ पर। और जो जाति से बिलोंग करते होंगे, जैसे कैटेगरी वाइज होगा, जिनको S C S T B C one होंगे उनके लिए जाति प्रमाण पत्र लगेगा। Okay, mobile number, email I D, इतने सारे डॉक्यूमेंट लगेंगे। आप अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पर साथ में अटैच करके लगाना होगा और लगाने के बाद आपको एक एग्जामिनेशन फॉर्म यहाँ पर ऑनलाइन करने के बाद, जिसका ऑनलाइन हो रहा होगा उसको ऑनलाइन करने के बाद आपको एग्जामिनेशन फॉर्म को अपने कॉलेज से मिलेगा और उस भर को फॉर्म को भरने के बाद आपको कॉलेज में जाकर वेरिफिकेशन करा लेना है।
जिनका ऑफलाइन होगा तो उनका केवल लगेगा आधार कार्ड, दो फोटो लगेगा और जो कैटेगरी वाइज होंगे उनका चार फोटो लगेगा, ओके। और यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र लगेगा और आपको यहाँ पर जो एडमिशन रसीद होगा वो एडमिशन रसीद लेगा। ये सब डॉक्यूमेंट लगाकर साथ में आपको फॉर्म भरने के बाद, कॉलेज से मिलने के बाद, जो कॉलेज से फॉर्म मिलेगा उस वाले फॉर्म को भरने के बाद आपको कॉलेज में जाकर जमा कर देना है। इस तरह से आपको प्रक्रिया सभी का होने वाला है। और जिसका ऑनलाइन भराएगा, मैं व्हाट्सअप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से आप हमें व्हाट्सअप से ज्वाइन करके जिनको फॉर्म भरवाना होगा आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, फॉर्म भरा सकते हैं यहाँ से, ओके। और वीडियो जिनको चाहिए वो कमेंट कीजिए, मैं आपको वीडियो किसी भी कॉलेज का बना दूँगा जिस कॉलेज का आपको ऑनलाइन फॉर्म भराता होगा। और पेमेंट की बात की तो पेमेंट आपको कॉलेज के अनुसार होगा, कॉलेज के अनुसार ही पेमेंट लगेगा, क्योंकि यहाँ पर पेमेंट नहीं दर्शाया गया है कितना पेमेंट किस कॉलेज का है। वैसे सभी कॉलेज का अलग अलग पेमेंट होता है, तो अपना कॉलेज के अनुसार आपको पता चलेगा कॉलेज का नोटिफिकेशन के अनुसार। ये यूनिवर्सिटी का नोटिफिकेशन है, इसमें आपको पेमेंट नहीं दिखाया गया है, ओके। आपको केवल डेट दिखाया किस तरह से डेट से भराएगा, यहाँ पर डेट देख लीजिएगा। आपको पेमेंट की बात की जाए तो पेमेंट आपको कॉलेज से ही पता चलेगा, ओके। इस तरह से है। तो जिस तरह से नोटिफिकेशन दिखाया उस तरह से आप काम कीजिए, अपना अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जरूर भर लीजिए। तो यही थी अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड को शेयर जरूर कर दीजिएगा।